हेला फ्रेंज किसी का भाय किसी की जान फाइनली 100 क्रोड नेट बॉक्स ओफिस इंडिया में कलेक्शन कर चुकी है फ्रेंज सलमान खान की अलगातार सोलामी पिक्चर है जिसने इंडिया नेट कलेक्शन 100 क्रोड पार किया है अब देखना यह है कि क्या यह फिल्म एक हीट का टैग ले पाती है या नहीं क्योंकि इस मुवी का बजट ही 100 करोड है अगर यह मुवी 110 से 15 करोड के बीच करनेट कलेक्शन कर पाती है तो इसे एक लिन हीट का टैग दिया जाएगा नहीं तो यह एक एवरेज मुवी के लिस्ट में सामिल हो जाएगी फ्रेंड सच मुनों तो सल्मान खान के सूपर स्टाडम पे यह कलेक्शन अच्छा तो नहीं लग रहा है लेकिन जिस तरह से यह फिल्म निकल के आई है फिल्म को लगतार नेगेटिव रिव्यूज मिले हैं और जब से यह मुवी बनना स्टार्ट हुए थी तवी से फरहाद सामजी नाम के एक अजूबर डारेक्टर जिसके कारण यह मुवी ट्रोल होती रही है और इस फिल्म में सल्मान खान ने अपने गरिवियों को बेरोजगार योजना केता है इस फिल्म में इतने सारे एक्टर्स को एक्टिंग कराई है जिनके एक्टिंग से कोई लेना ही देना नहीं है फिर भी यह इतने सारे नेगेटिव एक्टर होने के बावजूत यह मूवी 100 कोड करने कलेक्शन कर लेती है तो इसे सलमान खान का सुपर स्टाड़ा मी कहेंगी नहीं तो इस मूवी के साथ कोई दूसरा एक्टर होता तो इसने रिलीज के दूसरे दिन ही धारा साही हो जाती वोक्स ओफिस पर लेकिन सलमान खान और उनके फैंस के बदोला यह मूवी अभी भी चल रही है तो फ्रेंड्स अभी के लिए इतना ही फिल्मों से जुड़ हर अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राब करें और वीडियो को लाइक करें